Hi friends, welcome to my channel. अगर आप अपने लिए customer support की जॉब सर्च कर रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में हम प्रैक्टिकली सीखेंगे कि कैसे आप अपने naukri profile में अपने की स्किल्स को अपडेट कर सकते हैं जिससे आपको बेटर जॉब सर्च में हेल्प मिले। दूसरी तरफ इन्हीं की स्किल्स से रेफरेंस लेके आप अपने resume को भी बहुत इफेक्टिव बना सकते हैं जिससे वो resume रिक्रूटर या एचआर को इंप्रेस कर सके। दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक देखने के मल्टीपल बेनिफिट्स हैं, क्योंकि customer support से रिलेटेड Important Videos के लिंक मैंने आई बटन में दे रखे हैं। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और प्रैक्टिकली सीखते हैं। आइए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो अपने प्रोफाइल में की स्किल्स अपडेट करने के लिए देखिए यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आता है जहाँ पर आप अपनी की स्किल्स को अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एक विंडो ओपन होकर आ जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ बाय डिफॉल्ट मैंने sales skills related information update कर रखी है, तो उसको अवॉइड करते हैं। यहाँ देखिए की स्किल्स में लिखा हुआ है add skills that best define your expertise, for example direct marketing, Oracle, Java etcetera. तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं customer support की। तो देखिए मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ customer support. जैसे ही मैं देखिए कस्टमर डालता हूँ, यहाँ पर देखिए मेरे सामने मल्टीपल रेफरेंसेज आ गए, जैसे customer service, customer support, customer care, customer handling, customer relationship and customer management. तो यहाँ पर मैं पिक करता हूँ customer support को। अब देखिए जैसे ही मैंने यहाँ पर customer support ऑप्शन पिक किया तो देखिए मेरे सामने यहाँ पर मल्टीपल ऑप्शन आ गए, लाइक आफ्टर सेल सर्विस, मैं इसको पिक कर लेता हूँ। Then product support, customer relationship, customer focus, customer care. इसके अलावा भी अगर मैं कुछ और स्किल्स ऐड करना चाहूँ customer support से रिलेटेड, तो यहाँ पर मैं फर्दर भी सर्च कर सकता हूँ। लाइक यहाँ पर देखिए मैंने डाला है कस्टमर, यहाँ पर मैं जा रहा हूँ कस्टमर हैंडलिंग पे। तो देखिए जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया मेरे सामने अदर ऑप्शंस आ गए, लाइक सॉल्विंग क्वेरीज, तो मैं इसको पिक कर लेता हूँ। यहाँ पर मेरे सामने कस्टमर कंप्लेंट का ऑप्शन आया, मैं इसको भी पिक कर लेता हूँ, राइट। इसके अलावा यहाँ पर वारंटी हैंडलिंग है, मैंने इसको भी पिक कर लिया। तो इसी तरीके से मैं और ऑप्शंस भी पिक कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर टाइप करता हूँ दोबारा से, तो यहाँ पर मैं कस्टमर सर्विस की तरफ जा सकता हूँ। तो जैसे मैं कस्टमर सर्विस की तरफ गया, देखिए यहाँ पर मेरे सामने कई सारे ऑप्शंस आ गए, like after market service, client satisfaction. तो यहाँ पर देखिए मैं क्लाइंट सेटिस्फेक्शन पिक कर लेता हूँ। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने बहुत सारी स्किल्स अपडेट कर ली हैं यहाँ पर। और अगर मुझे ये सारी स्किल्स सेव करनी है तो मुझे कुछ नहीं करना, मुझे बस सेव ऑप्शन पर क्लिक करना है। देखिए जैसे ही मैंने सेव ऑप्शन पर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ये की स्किल्स मेरे प्रोफाइल में ऐड हो चुकी हैं। दूसरी तरफ दोस्तों इसी naukri profile से रेफरेंस लेके आप देख सकते हैं यहाँ पर एक सैम्पल resume में देखिए मैंने यहाँ पर की स्किल्स मेंशन की हैं, जहाँ पर मैंने customer support, customer relations, post sale service, sales support और बहुत सारी customer support या customer service related skills update की हैं। तो आप इन स्किल्स को अपने resume में अपडेट कर सकते हैं। आप चाहें तो इन्हें की स्किल्स का नाम दे सकते हैं, आप चाहें तो इसे अपनी कोर कॉम्पिटेंसीज का नाम भी दे सकते हैं। दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा, इस वीडियो ने आपकी कुछ हेल्प की। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिएगा, और अगर मेरा एफर्ट अच्छा लगा तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करना यार। और फाइनली इस वीडियो को उस कैंडिडेट से शेयर करना जो अपने लिए customer support में जॉब सर्च कर रहा है। आपके समय के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।